हेलो देश की जनता, और क्या हाल चाल है आप लोगों के। दोस्तों आज से कुछ दिन पहले मैंने noise brand की तरफ से X fit one H R X edition smart watch को अनबॉक्स एंड Review किया था। दोस्तों अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो जाकर देख लीजिए। और दोस्तों आज हम अनबॉक्स करने जा रहे हैं नॉइस की तरफ से एक और स्मार्ट वॉच जो कि अभी कुछ दिन पहले मतलब दो तीन दिन पहले लॉन्च हुई है, जिसका नाम है दोस्तों colorfit ultra 2, जो कि दोस्तों काफी अच्छी वॉच बताई जा रही है। मतलब मैंने इसको लिया है और देखते हैं दोस्तों इसके फीचर मतलब कितने अच्छे हैं और ये एच आर एक्स एडिशन वाली एक्सफिट 1 से कितनी बेटर है। तो दोस्तों चलिए फटाफट से अनबॉक्स करते हैं इस वॉच को और देखते हैं कि किस प्रकार के वॉच। साथ में दोस्तों इसको अपन कंपेयर करेंगे यहाँ पर एक्सफिट 1 से भी और साथ में दोस्तों एप्पल वॉच की सीरीज 3 से।
तो दोस्तों कुछ इस प्रकार के बॉक्स में आती है आपकी colorfit ultra 2 वॉच। पीछे की तरफ यहाँ पर बॉक्स में देखें तो इसके जो मेन Features है उसके बारे में बताया गया है, जैसे कि AMOLED Display है 1.78 इंच की, अच्छा रेजोल्यूशन है, Blood oxygen monitor भी इसमें दिया गया है, 7 डेज़ की बैटरी है, 24 into seven heart rate monitor भी इसमें है, 60 प्लस स्पोर्ट मोड इसमें है, एनिमेटेड वॉच फेसेज हैं। तो फटाफट से इसको हम अनबॉक्स कर लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर देखें तो इसमें इसके स्टिकर हैं और यहाँ पर देखें तो एक वी आर ग्रेटफुल करके एक वारंटी कार्ड इसमें दिया गया है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर इसकी एक लंबी चौड़ी सी यूजर मैनुअल दी है, जिसे पढ़कर आप इसे पेयर कर सकते हैं अपने मोबाइल से और कैसे यूज करना है इसमें दिया गया है। उसके बाद दोस्तों बॉक्स में दी गई है यहाँ पर आपकी वॉच। अभी के लिए इसको निकाल कर हम साइड में रख लेते हैं और देखते हैं बॉक्स में क्या है। तो दोस्तों बॉक्स में एक चार्जर दिया गया है जो कि मैग्नेटिक चार्जिंग कनेक्टर्स के साथ आता है। तो इस प्रकार कुछ वॉच को इस पर लगाएंगे और ये चार्ज होने लग जाएगा। अब दोस्तों बात करते हैं इसके फिजिकल ओवरव्यू की। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर एक प्रोटेक्टिंग लेयर दी है एक पॉलीथीन की, तो उसको यहाँ पर हम इसे हटा लेते हैं। स्ट्रैप्स की इसकी बात करें तो दोस्तों इसमें सिलिकॉन स्ट्रैप दिए गए हैं जो कि काफ़ी ही मुलायम सॉफ्ट है, आपके हाथ में चुभेंगे नहीं और काफ़ी कंफर्टेबल भी होंगे। इस वॉच की सबसे मज़ेदार बात यह है दोस्तों, इसका जो बॉडी है वो स्टेनलेस स्टील की बनी हुई है जो कि काफ़ी सॉलिड है और जेट ब्लैक कलर में ये काफ़ी मस्त लग रही है। अब दोस्तों नीचे की तरफ देखें तो यहाँ पर दो मतलब चार्जिंग कनेक्टर्स दिए गए हैं और सभी प्रकार के सेंसर जैसे एस पी ओ टू या फिर Heart rate monitor वाले सेंसर यहाँ पर दिए गए हैं। ये राइट साइड में देखें तो दोस्तों यहाँ पर एक फिजिकल बटन दिया गया है, लेफ्ट की तरफ में कुछ नहीं है। तो फिजिकल बटन को दबाए रखते हैं, मतलब प्रेस एंड होल्ड करते हैं तो ये वॉच ऑन हो जाएगी। तो वॉच ऑन होने पर यहाँ पर नॉइस की ब्रांडिंग आती है और उसके बाद दोस्तों कुछ इस प्रकार का क्यू आर कोड यहाँ पर आपको दिखाई देगा।
तो नॉइस फिट करके ऐप आता है, वो आपका अपने एंड्रॉयड या फिर आईओएस में डाउनलोड कर लें। और अगर आपको नहीं मिल रहा है इसका लिंक तो दोस्तों आप इस क्यूआर कोड को स्कैन करने के बाद में सीधा आपको ये आपके एप्लीकेशन पर लेकर चला जाएगा। तो वहाँ से भी आप इसे ईजिली डाउनलोड कर सकते हैं। मैंने डाउनलोड किया है तो इसको ओपन कर लेते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर I agree वाला एक ऑप्शन आता है, उसको हम I agree कर लेते हैं। उसके बाद दोस्तों पेयर डिवाइस वाला ऑप्शन आता है आपके मोबाइल में, तो पेयर डिवाइस पर टैप करें और उसके बाद जो भी परमिशन मांग रहा है उसको जैसे मतलब आपके अनुसार दे लें। उसके बाद दोस्तों ये अपने आप colorfit ultra 2 करके आपकी वॉच को यहाँ पर शो कर देगा। उसके बाद दोस्तों colorfit ultra 2 पर आप टैप करें तो ये आपकी डिवाइस को पेयर करने के लिए रेडी हो जाता है और ऑप्शन आता है योर डिवाइस is pairing. उसके बाद दोस्तों कुछ सेकंड के बाद आपकी वॉच पर भी पेयर विद दिस डिवाइस वाला ऑप्शन आ जाता है और यहाँ पर हम राइट पर टैप कर देंगे। उसके बाद आप दोस्तों इसे get start and start using कर लेंगे। तो इस प्रकार की डिस्प्ले हमको यहाँ पर शो होती है। अब दोस्तों जान लेते हैं वॉच के Features के बारे में। तो दोस्तों वॉच के डिस्प्ले पर अगर नीचे से ऊपर की तरफ हम स्लाइड करेंगे तो यहाँ पर कुछ ऑप्शन नज़र आएंगे, जैसे कि यहाँ पर बैटरी का पावर सेविंग मोड है, इसको ऑन ऑफ यहाँ से कर सकते हैं। सेकंड ऑप्शन दोस्तों फाइंड माई फ़ोन का, तो आप इस पर टैप करके अपने फ़ोन को फाइंड कर सकते हैं, आपका फ़ोन मतलब बजने लग जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर तीसरा ऑप्शन दिया है आपकी ब्राइटनेस कंट्रोल करने का, इससे आप पाँच मोड तक कंट्रोल कर सकते हैं। डीएनडी वाला ऑप्शन भी यहाँ पर दिया गया है। उसके बाद दोस्तों टॉर्च वाला ऑप्शन दिया है, तो इस प्रकार आपकी जो डिस्प्ले वो एकदम ब्राइट तरीके से चमकेगी। और यहाँ पर सेटिंग वाला बटन यहाँ पर दिया गया है, तो उसमें अलग-अलग सेटिंग के बारे में यहाँ पर आपको बताया गया है या फिर शो किया गया है। और अगर ऊपर से नीचे की तरफ स्लाइड हम करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर नोटिफिकेशन बार आएगा, तो यहाँ पे आप सभी प्रकार के नोटिफिकेशन देख पाएंगे। उसके बाद दोस्तों अगर आप डिस्प्ले को लेफ्ट टू राइट की तरफ स्वाइप करेंगे तो यहाँ पर म्यूजिक कंट्रोल वाला मोड यहाँ पर दिया गया है। मतलब ये कि आप आपके फ़ोन में जो भी म्यूजिक चल रहा है उसको आप नेक्स्ट, प्रीवियस, पॉज, प्ले या फिर इसके वॉल्यूम को अप एंड डाउन आपकी वॉच के द्वारा ही कर सकते हैं, मतलब आपको फ़ोन तक जाने की कोई ज़रूरत नहीं है, तो इजीली आप म्यूजिक कंट्रोल कर सकते हैं। इसी तरह दोस्तों इसमें लेफ्ट टू राइट या राइट टू लेफ्ट स्वाइप करेंगे तो अलग-अलग मोड देखने को मिलेंगे, जैसे activity, heart rate, stress, S P O two, sleep mode. तो इस प्रकार आप इसे यूज कर सकते हैं। और जैसे ही दोस्तों आप डिस्प्ले को टैप एंड होल्ड करोगे तो यहाँ पर अलग-अलग वॉच फेसेज भी आप चूज कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों आपको राइट साइड में वॉच के जो बटन दिया उसको प्रेस करके इसके मेन्यू के बारे में जान सकते हो, जैसे यहाँ पर noise health, clock, workout, sport record, weather और भी काफ़ी ऑप्शन यहाँ पर दिए हैं। बात करें दोस्तों यहाँ पर वर्कआउट ऑप्शन की, तो दोस्तों वर्कआउट्स में यहाँ पर आपको लगभग 60 प्लस स्पोर्ट मोड दिए गए हैं, जिसमें आप इंडोर आउटडोर रनिंग हुआ या फिर जितने भी गेम्स हैं इंडोर के, आउटडोर के, या गेम्स का मतलब ये है कि जैसे कि बैडमिंटन टाइप का कोई गेम हुआ या फिर दोस्तों योगा हुआ, जिमिंग से रिलेटेड जितने भी इक्विपमेंट है तो मोस्ट ऑफ सारे इसमें दिए गए हैं।
तो जो भी आप इसमें खेलोगे या फिर करोगे तो उसका जो डेटा इसमें रिकॉर्ड हो जाएगा। और दोस्तों आपकी स्पोर्ट एक्टिविटी को आप स्पोर्ट रिकॉर्ड में जाकर देख सकते हैं। अभी मैंने कोई भी ऐसा कुछ किया नहीं है तो यहाँ पे है नहीं। उसके बाद दोस्तों वेदर वाला ऑप्शन यहाँ पर आपको दिया गया है, इससे आप अपने जो करंट वेदर को जान सकते हैं। ब्रीद वाला ऑप्शन दिया गया है, इसमें दोस्तों आपको मतलब आप सांस लें अच्छे से, जीवन के लिए सांस बहुत ज़रूरी है। तो सांस के लिए इनहेल और एक्सहेल वाला इसमें मतलब ऑप्शन आपको दिया है कि भैया लंबी लंबी साँसें लो और जीवित रहो, तो बहुत अच्छा ऑप्शन है और एप्पल वॉच में भी ये है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर रिमाइंडर, म्यूजिक वाला आपने देख ही लिया है। उसके बाद स्टॉक्स वाला ऑप्शन यहाँ पर है और आपका फ्लैश लाइट वाला है और कैलकुलेटर इसमें दिया गया है जो कि आपकी एक्स फिट वन वाले वॉच में नहीं था। तो आप किसी भी चीज़ को यहाँ पर अगर जल्दीबाजी में कुछ कैलकुलेट करना चाहते हो तो दोस्तों इजीली यहाँ पर कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों इसमें अगला जो ऑप्शन है वो है सेटिंग का। सेटिंग में दोस्तों सबसे पहले ब्राइटनेस दी गई है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर वाइब्रेशन दिए गए हैं, तीन अलग अलग मोड दिए गए हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर रिस्ट अवेक वाला ऑप्शन दिया गया है कि आप कितने सेकंड रखना चाहते हो। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर डीएनडी वाला ऑप्शन है। Always on display सबसे इंपॉर्टेंट फीचर है कि जब भी आपकी डिस्प्ले ऑफ हो जाएगी तो उसके बाद दोस्तों फिर भी आपकी डिस्प्ले पर मतलब ऑलवेज ऑन वाला ऑप्शन रहेगा। तो कैसे रख सकते हैं यहाँ पर डिजिटल या फिर कैसे भी रख सकते हैं, जैसे आपकी मर्जी हो। उसके बाद दोस्तों बाकी Q R code, reboot, power off, reset वाले बटन यहाँ पर दिए गए हैं। दोस्तों इस वॉच में जो डिस्प्ले दी है वो AMOLED Display दी गई है, जो कि काफ़ी शार्प और काफ़ी मतलब चमकदार है, काफ़ी ब्राइट है। आप देख सकते हैं यहाँ पर चमचमाती धूप में भी आप इजीली इस डिस्प्ले को देख सकते हैं, ये काफ़ी ब्राइट है और काफ़ी शार्प है। तो दोस्तों अब देखते हैं कि इसका जो Heart rate मॉनिटर है वो कितना एक्यूरेट है। तो यहाँ पर मैंने दोस्तों एक ऑक्सीमीटर लिया है जिसमें Heart rate मॉनिटर दिखाता है, साथ में एप्पल वॉच भी दी है जो कि काफ़ी एक्यूरेट होती है। तो तीनों में अपन कंपेयर करते हैं और कौन सी बेटर है या फिर कितना फ़र्क है ये हम देखते हैं। तो जैसे कि हम देख सकते हैं यहाँ पर ये स्टार्ट हो चुका है और ऑक्सीमीटर में 84 85 चल रहा है, एप्पल वॉच में 89 और मतलब ऑलमोस्ट सिमिलर चल रहा है तीनों वॉच में ही। तो अगर बात करें इसके Heart rate मॉनिटर की तो दोस्तों काफ़ी क्लोज क्लोज मतलब ऑलमोस्ट एक्यूरेट है। तो Heart rate मॉनिटर एकदम परफेक्टली वर्क कर रहा है। नॉइस की वॉच में दोस्तों यहाँ पर सेंसर दिया गया है S P O two measure करने का, मतलब आपके Blood oxygen मेजर करने का। तो देखते हैं कितना एक्यूरेट होता है, क्योंकि एप्पल वॉच में तो भैया दिया नहीं है तो उसमें तो ये काम करेगा नहीं। तो यहाँ पर मेरी धड़कनें तो ऐसे तेज हो रही है जैसे मेरी कंपनी डूब जाएगी गलत बता दिया तो। चलो बाय द वे 99 आपके ऑक्सीमीटर में है और एस पी ओ टू अभी नॉइस वॉच में रीड हो रहा है। तो आप देख सकते हैं 99% और एकदम एक्यूरेट यहाँ पर इसने शो किया है। और भैया एक परसेंट हमारे ऑक्सीजन कम हो गई इसको चेक करने के चक्कर में। दोस्तों नॉइस के इस वॉच में Heart rate और ऑक्सीजन लेवल मापने के अलावा स्ट्रेस मेजरिंग का ऑप्शन भी दिया है, तो जो कि यहाँ पर कर रहा है। हम स्ट्रेस मेजर कर रहे हैं कि भैया हमको कितनी टेंशन है या फिर नहीं है, अभी तो रिलैक्स बैठा हुआ तो होप कि ये सही दिखाए। तो देखते हैं ये स्ट्रेस मेजरिंग कैसा वर्क करता है। तो स्ट्रेस मेजर करने में भैया थोड़ा सा ये टाइम लेता है, तो हम इसको फास्ट फॉरवर्ड कर देते हैं।
तो दोस्तों 29 यहाँ पर निकल कर आया है और जो कि रिलैक्स मोड में आता है भैया कि मतलब हम रिलैक्स हैं, हमें कोई दिक्कत नहीं है। Thank you very much. और दोस्तों कुछ फीचर इसके आपकी वॉच में जो नहीं मिलेंगे वो आपको मिलेंगे इसके एप्लीकेशन में। मतलब इसके कुछ फीचर्स का यूज़ आप एप्लीकेशन के द्वारा कर सकते हो, जैसे कि आप कलर फिट टू पे टैप करोगे तो यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं drink water reminder, set device timer और Google Fit, find device, my alarm, hand wash और ये अलग अलग ऑप्शन आप यहाँ पर यूज़ कर पाओगे। और दोस्तों इसके एप्लीकेशन के ज़रिए ही आप अपनी वॉच के अलग अलग फेसेज को चेंज कर पाओगे। जैसे कि आप देख सकते हैं हंड्रेड प्लस क्लाउड फेसेज इसमें दिए गए हैं, तो आप जो मन चाहे फेस आपकी वॉच का रख सकते हैं इस एप्लीकेशन के ज़रिए। तो यहाँ पर अपडेट आपका वॉच फेस करेंगे तो आपकी वॉच पर ही अपडेट हो जाएगा।
तो दोस्तों मुझे नॉइस की colorfit ultra 2 वॉच काफ़ी औसम, काफ़ी अच्छी लगी। बात करें X fit one H R X edition वाली वॉच की, तो दोस्तों उस, उस वॉच में जो प्राइस कटिंग की गई है वो उसकी बॉडी के लिए की गई है, जो कि प्लास्टिक की दी गई है। इसमें है वो स्टीलनेस स्टील की बॉडी दी गई है। साथ में दोस्तों उस वॉच में जो डिस्प्ले दी गई है वो एलसीडी डिस्प्ले दी गई है और उसकी डिस्प्ले साइज भी थोड़ी छोटी है। साथ में दोस्तों इसमें Always on Display वाला फीचर आता है जो कि उस वॉच में नहीं था। बात करें दोस्तों आपको ये colorfit ultra 2 वॉच खरीदनी चाहिए या नहीं, तो दोस्तों मैं आपको एक सिंपल सिंपल बात बताता हूँ। यहाँ पर जो वॉच है वो है एप्पल की सीरीज 3 और दोस्तों मतलब ये है आज से 3 या 4 साल पहले मतलब जो लॉन्च हुई वो वॉच। अब एप्पल की वॉच 7 मतलब सीरीज 7 आ चुकी है। तो दोस्तों ये जो वॉच है colorfit ultra 2, ये लुक में काफ़ी हद तक इसके जो फेसेज हैं वो एप्पल वॉच सीरीज 7 को मैच करते हैं। बात करें इसके सेंसर्स की, तो दोस्तों यहाँ पर जो आपने देखा कि ये इसके जो Heart rate सेंसर है या फिर इस एस पी ओ टू है वो काफ़ी मतलब एक्यूरेट वर्क करते हैं। अब यहाँ पर आपको अगर ये वॉच है जैसे एप्पल वॉच सीरीज 3, तो दोस्तों ये आपको बीस तीस हज़ार रुपये मिलती है और ये आपको ऑलमोस्ट सारे ये फीचर ही देती है जो इस वॉच में, मतलब दोनों बहुत सिमिलर हैं। बस एप्पल मतलब मोबाइल जिनके पास उनको थोड़े बहुत एडवांस मतलब एडवांटेज मिल जाते हैं। बाकी अगर आप एप्पल के साथ अगर ये वॉच भी यूज करो तो एकदम मज़ा आ जाएगा। मतलब आप इतनी महँगी वॉच पे पैसा वेस्ट ना करें अगर सीरीज 3 खरीद रहे हैं तो। और भैया बहुत ही ज़्यादा पैसा है तो आप 7 लो जाके, वो एप्पल मतलब मोबाइल के लिए काफ़ी अच्छी होगी। अब बात करते हैं दोस्तों noise colorfit ultra 2 वॉच की प्राइस की, तो दोस्तों इसकी प्राइस है साढ़े चार हज़ार रुपये, जो कि काफ़ी जस्टिफाई है, क्योंकि दोस्तों इस प्राइस में शायद ही मतलब इतनी बेटर वॉच आपको मिल पाए जो कि एक स्टीलनेस स्टील बॉडी साथ में Always on Display और काफ़ी अच्छे फीचर देती है। साथ में दोस्तों इसकी बैटरी की बात करें तो सेवन डेज इसकी क्लेम करता है बैटरी, लेकिन दोस्तों जैसे मैंने यूज की तो लगभग इसकी बैटरी चार दिन तक ही चल पाएगी। रफ एंड टफ यूज मैंने मतलब इसको पहना है तो मतलब सात दिन नहीं चलेगी, मैं ये कह सकता हूँ। तो दोस्तों अगर आप ये वॉच खरीदना चाहते हैं तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप अमेजोन से ये वॉच खरीद सकते हैं या फिर नॉइस के ऑफिशियल जो साइट है वहाँ पर से भी जाके आप ये वॉच खरीद सकते हैं।
आई होप दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, लेकिन दोस्तों फिर भी आपके कोई सवाल हैं या फिर इससे रिलेटेड कोई भी क्वेरी है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं सबका जवाब देता हूं। और अगर दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ में नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं। मिलते हैं अगले वीडियो में, थोड़ा एक्सपेरिमेंटल हो सकता है, तब तक के लिए थैंक यू, नमस्कार, जय हिंद।